काट्रीना केफ और विकी कोशल की शादी में फूलों की सजावट करने वाले कारीगर यूपी से बुलाए गए हैं। बता दे इवेंट कंपनी के लोग महमानों को होटल छोडने के बार टैक्सी ड्राइवर बरवाडा के मीना धर्म शाला में ठेहरे हुए हैं। वहीं बात सुरक्षा व्यवस्था की करें तो यहां करीब 150 बाउंसर्स मौजूद है। साथी होटिल सिकसेंस के बाहर सड़क परासपास पुलिस अधिक्षक राजेश सिंग के आदेशों के चलते 25 पुलिस कर्मियों को ड्यूटी लगाई गई है। जो 10 तारीक को शामाट बज़े तक यहां तैनात रहेंगे। काटरीना कैफ और विकी कोशल की शादी राजस्तान के सवाई माधोपूर के सिकसेंस फोर्ट बरवाडा में 9 डिसंबर को शाही अंदाज में होने वाली है। शादी की रसमे भी आज से शुरू हो गई है। वहीं शाही शादी को शाही बनाने के लिए होटल के अंदर हर जगा को फूलों से सजा रहे हैं। स्विमिंग पूल से लेकर शादी की रसमे होने वाले पंडाल में गुलाब गेंदा से लेकर हर तरह के फूल लगाए गए हैं। राजस्थान के सवाई माधोपूर में चौत का बरवाडा में आयोजित होने वाले एक्टर विकी कॉस्षिल और एक्ट्रेस काट्रीना कैफ के शाही विवास अमारों में आने वाले सितारों के लिए एक नोटिस जारी किया गया है ये नोटिस ऐसा वैसा नोटिस नहीं है बल काथी कम समय में बॉलिवुड में अपनी एक अच्छी खासी पहचान बनाने में सफल साबित हुए हैं जिन्देगी की पहली पारी में सफल होने के बाद अब वो अपनी दूसरी पारी की शुरुवात करने जा रहे हैं जी हां विकी बॉलिवुड की मश्यूर अभी नेत्र कट्रीना कैफ से शादी करने जा रहे हैं इस मैरिज को दोनों ही कपल काफी सीक्रेटली सेलिबरेट करना चाहते हैं और गेस्ट लिस्ट भी काफी कम है अब पिच्छोज और फोटोस कब वाइरल होती है और कब बाहर आती है ये तो इवेंट कंपनी और ऑफिशल टीम ही ड कट्रीना विकी से जुड़ी हर एक खबर के लिए बने रहे है फैक्ट मीडिया के साथ